नमस्कार, आप देख रहे हैं TNI Awaaz और मैं हूं आपके साथ जावेद खान। चलिए एक नजर डालते हैं अपराध जगत से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों पर हमारे खास प्रोग्राम crime 100 में।
जिले के स्वरूपगंज थाना पुलिस की ओर से कार्रवाई करते हुए शराब से भरे ट्रेलर को पकड़ा है। इसमें पुलिस को लाखों रुपयों की हरियाणा निर्मित शराब मिली है। साथ ही पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार किया। इस दौरान पुलिस ने सात सौ पिचानवे पेटी शराब जब्त की है, जिसकी अनुमानित कीमत 40 लाख रुपए से अधिक आंकी जा रही है। पिछले कई दिनों से शराब तस्करी को लेकर सुर्खियों में रहने वाले सिरोही जिले में तस्करी रुकने का नाम नहीं ले रही। पिछले दिनों आबकारी विभाग की कार्रवाई के बाद सिरोही पुलिस पर तस्करों के साथ मिलीभगत के आरोप लगे थे। इस पर तत्कालीन एसपी का तबादला भी किया गया था। नया एसपी आने के बाद भी तस्करों के हौसले इतने बुलंद है कि अभी भी तस्करी रुकने का नाम नहीं ले रही। शुक्रवार सुबह स्वरूपगंज थाना पुलिस को मुखबिर के जरिए सूचना मिली कि एक ट्रेलर में भारी मात्रा में हरियाणा निर्मित शराब भरकर गुजरात ले जाई जा रही है। इस पर एसपी धर्मेंद्र सिंह के निर्देश पर स्वरूपगंज थाना अधिकारी छगनलाल डांगी के नेतृत्व में टोल प्लाजा के पास नाकेबंदी की गई। इस दौरान एक ट्रेलर को रुकवा कर तलाशी ली गई, जिसमें भूसा भरा हुआ था। भूसे के कट्टे को हटाने के बाद देखा तो हरियाणा निर्मित शराब की पेटी मिली। इस पर ट्रेलर को जब्त कर दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया।
रखो अपने एरिया की खबर। Local updates only on Daily Hunt.
पुरानी आबादी में ग्रीन पार्क के पास किराए के मकान में रहने वाली युवती की हत्या के मामले में पुलिस ने शुक्रवार को मामला दर्ज कर लिया है। घटना के बाद पुलिस ने शुक्रवार रात को शव सरकारी अस्पताल की मोर्चरी में रखवा दिया था। पुलिस की ओर से युवती के परिजनों के श्री गंगानगर आने का इंतजार किया जा रहा था। शुक्रवार की युवती के भाई श्री गंगानगर पहुंचने के बाद शव का पोस्टमार्टम करवाकर शव परिजनों को सौंप दिया गया। वहीं युवती के भाई डेलवा पदमपुर निवासी अतर सिंह पुत्र गुरुबचन सिंह की ओर से मामला दर्ज करवाया गया। रिपोर्ट में कहा गया है कि उसकी बहन श्री गंगानगर में ग्रीन पार्क के पास रहती थी और एक्यूप्रेशर से संबंधित काम करती थी। सुए से वार कर उसकी हत्या कर दी गई थी। वहीं पुरानी आबादी पुलिस ने युवक को हिरासत में ले लिया। इससे पूछताछ की जा रही है। वहीं युवती की हत्या का मामला अभी तक संदिग्ध बना हुआ है। इससे पहले पुलिस अधिकारियों ने शुक्रवार को फिर घटनास्थल का निरीक्षण किया, आस पड़ोस के लोगों से जानकारी जुटाई। पुलिस ने युवती के परिजनों के आने के बाद सील मकान को खुलवाया। शनिवार को भी पुलिस इस मामले में जांच आगे बढ़ाएगी।
समझ अपनी भाषा में ही आता है। कंटेंट आपकी भाषा में only on Daily Hunt.
Bikaner के सदर थाना क्षेत्र के बाल संप्रेषण गृह से सुरक्षा गार्ड को धक्का देकर फरार हुए बाल अपचारी को पुलिस ने शनिवार को सुबह पकड़ लिया। शनिवार तड़के छत्तरगढ़ थाना क्षेत्र के चार सौ पैंसठ हेड के पास एक ढानी से पुलिस ने बाल अपचारी को पकड़ा है। दरअसल गुरुवार देर रात को बाल अपचारी सुरक्षा गार्ड को धक्का देकर फरार हो गया था और उसके बाद पुलिस महकमे के अधिकारी उसकी तलाश में जुटे हुए थे। बाल अपचारी चार महीने पहले एक हत्या के प्रयास के मामले में बाल संप्रेषण गृह में लाया गया था। सदर सर्किल सीओ पवन भदौरिया ने बताया कि गुरुवार देर रात वह लघुशंका के लिए उठा और इस दौरान सुरक्षा गार्ड को अकेला पाकर फरार होने की नीयत से गार्ड को धक्का देकर भागा। हालाँकि गार्ड ने उसका पीछा किया, लेकिन रात के अंधेरे में गलियों से निकलकर फरार होने में वो सफल हो गया।
रिकमेंडेशंस जो आपके लिए सही है only on Daily Hunt.
Phalodi थाना क्षेत्र में शिक्षक और छात्रा के रिश्ते को शर्मसार करने वाला मामला सामने आया। चार शिक्षकों पर नाबालिग छात्रा का अश्लील वीडियो के आधार पर अवैध संबंध बनाने का दबाव डालने का आरोप लगाए। इस मामले में पुलिस ने तीन आरोपी शिक्षकों को हिरासत में लिया। नाबालिग छात्रा के पिता ने पुलिस को रिपोर्ट दी, जिसमें उन्होंने बताया कि तीन शिक्षक मेरी बेटी को परेशान कर रहे हैं। इनमें एक शिक्षक पहली बेटी उसकी बेटी को पढ़ा चुका है। पीड़िता के पिता ने बताया कि आरोपियों ने डरा धमकाकर नाबालिग छात्रा के अश्लील वीडियो बना लिए, उसके आधार पर अवैध संबंध बनाने का दबाव बनाने लगा। शिक्षकों ने छात्रा के साथ अवैध संबंध नहीं बनाने पर वीडियो वायरल करने की धमकी दी, जिसके बाद छात्रा ने जिसके बाद छात्रा को परिजनों ने ननिहाल भेज दिया। इसी बीच अपने मंसूबे नाकाम शिक्षकों ने छात्रा की वीडियो वायरल कर दी।
रिकमेंडेशंस जो आपके लिए सही है ओनली ऑन डेली हंट।
में लगातार लुटेरे के हौसले बुलंद दिखाई पड़ रहे हैं। इसकी झलक एक बार फिर दिखाई दी। अंबा माता थाना क्षेत्र के बड़ी तालाब में एक कार सवार युवक युवती के साथ लूट की वारदात हुई। इस दौरान युवक ने वारदात का वीडियो बना लिया, जो अब वायरल हो गया। जानकारी के अनुसार अंबा माता थाना क्षेत्र के बड़ी तालाब से कार सवार युवक युवती गुजर रहे थे। इसी बीच चाकू दिखाकर चार बदमाशों ने कार सवार युवक युवती को रोका और उनसे मोबाइल, नकदी और घड़ी सहित कई अन्य बेशकीमती सामान लूट लिए। लेकिन इस बीच युवक ने वारदात का वीडियो बना लिया, जो अब वायरल हो गया। वीडियो में युवक हाथ में चाकू और नकाब में दिखाई दे रही है। साथ ही युवक युवती लगातार इन बदमाशों से अपील कर रहे हैं। उनके पास कुछ नहीं है, लेकिन बदमाश लगातार गाड़ी और उनसे पैसे और अन्य चीज मांगते नजर आ रहे हैं। पुलिस ने बताया कि पीड़िता ने रिपोर्ट दी कि वह बड़ी तालाब घूमने गई थी, जहां उनके साथ ये वारदात हुई।
नए अपडेट्स हर मिनट ऑन डेली हंट.
दो सप्ताह से फरार डॉक्टर दंपति हत्याकांड के मुख्य आरोपी अनुज गुज्जर और सांसद रंजीता कोली पर हमला करने वाले आरोपियों पर जिला पुलिस अधीक्षक देवेंद्र कुमार विश्नोई ने पाँच पाँच हजार रुपए का इनाम घोषित किया। एसपी ने बताया कि इन दोनों मामलों के आरोपियों की धरपकड़ के लिए धौलपुर, करौली और सवाई माधोपुर पुलिस की करीब एक दर्जन टीमें आरोपियों की तलाश कर रही है। एसपी देवेंद्र कुमार विश्नोई ने बताया कि दोनों घटनाओं के आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए पाँच हजार रुपए का इनाम घोषित किया गया। यदि कोई भी व्यक्ति आरोपियों की सही सूचना देकर गिरफ्तार कराएगा तो उन्हें पाँच पाँच हजार रुपए का इनाम दिया जाएगा। सूचना देने वाले व्यक्तियों की जानकारी भी गुप्त रखी जाएगी। गौरतलब है कि सांसद रंजीता कोली की गाड़ी पर 27 मई की मध्य रात्रि हमला हुआ और उसके अगले ही दिन डॉक्टर दंपति डॉक्टर सुदीप गुप्ता और डॉक्टर सीमा गुप्ता की दिन दहाड़े कार में गोली मारकर हत्या कर दी गई। घटना के बाद से आरोपी फरार है। 28 मई को भरतपुर में दिन दहाड़े डॉक्टर सुदीप गुप्ता और उसकी पत्नी डॉक्टर सीमा गुप्ता को गोलियों से भून दिया गया था। मामला चर्चा में आने के बाद पुलिस ने अब तक सहयोगी सहित एक आरोपी महेश को गिरफ्तार कर लिया। इस हत्याकांड का मुख्य आरोपी अनुज अभी फरार चल रहा है।
नए अपडेट्स हर मिनट ऑन डेली हंट.
पुलिस ने एक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट सट्टे का पर्दाफाश किया। पुलिस ने पाकिस्तान में आयोजित हो रही क्रिकेट लीग पर सट्टा खिला रहे तीन बुकी गिरफ्तार की हैं। पुलिस ने ये कार्रवाई प्रतापनगर थाना इलाके में अंजाम दी। मुखबिर के जरिए सूचना मिली कि हल्दीघाटी मार्ग स्थित काकी होटल में कुछ संदिग्ध लोग पाकिस्तानी क्रिकेट लीग के मैच पर सट्टा खिला रहे हैं, जिस पर एक स्पेशल टीम का गठन कर पुलिस ने काकी होटल के रूम नंबर 206 में दबिश दी गई। तीन बुकी पाकिस्तान क्रिकेट लीग के कराची बनाम मुल्तान टीम के बीच खेले जा रहे क्रिकेट मैच पर सट्टा खिलाते हुए पाए गए, जिस पर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए तीन बुकी गौरव सक्सेना, गजराज और अनिल सिंह को गिरफ्तार किया है। आरोपियों से पूछताछ में पुलिस जुटी हुई है। पाकिस्तान में किस व्यक्ति से लाइन लेकर सट्टा खिलाया जा रहा है, इसके बारे में भी पुलिस जानकारी जुटा रही है। ये पूरा मामला पाकिस्तान से जुड़ा हुआ लग रहा है, इसलिए पुलिस मुख्यालय की इंटेलिजेंस शाखा और सीआईडी क्राइम ब्रांच भी पूरे प्रकरण कर अपनी नजर बनाए हुए हैं। जयपुर पुलिस कमिश्नर की साइबर सेल और आईटी सेल भी इस प्रकरण की बारीकी से जांच में जुट गई।
नए अपडेट्स हर मिनट ऑन डेली हंट.
खंड के कानकरिया गाँव में बदमाशों का खौफ देखने को मिला, जहाँ पर जीप में सवार होकर आए एक दर्जन युवकों ने शुक्रवार को एक परिवार के चार लोगों को बंधक बनाकर अपहरण ले गए। बीच रास्ते में बुज़ुर्ग महिला को नीचे पटक कर जीप से कुचल दिया। परिजनों ने शव लेने से इनकार कर दिया और घटनास्थल पर ही आरोपी गिरफ़्तार सहित विभिन्न मांगों को लेकर धरना दे दिया। पूरा मामला बजरी अवैध खनन से जुड़ा हुआ लग रहा है। जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि कानकरिया में शुक्रवार को सुबह एक परिवार के चार लोगों को उठाकर दो गाड़ियों में ले गए तथा इनके साथ मारपीट तक की, जिसमें जीप की टक्कर से एक बुज़ुर्ग महिला की मौके पर ही मौत हो गई। दो लोगों को गंभीर अवस्था में क्षेत्रीय अस्पताल से झुंझुनू रेफर कर दिया गया। वहीं घटना के बाद ग्रामीणों में आक्रोश बन गया और सुबह ही ग्रामीण घटनास्थल पर एकत्रित होकर शव को लेने से इनकार कर दिया। शव को मौका स्थल पर रखकर विभिन्न मांगों को लेकर ग्रामीण धरने पर बैठ गए। घटना की सूचना पर अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक वीरेंद्र मीना मौका स्थल पर पहुँचे। ग्रामीणों से समझाइश करने की कोशिश की, लेकिन ग्रामीण अपनी मांग पर अड़े हुए हैं।
देखने में ज़्यादा मज़ा है। वीडियोस देखें ऑन डेली हंट।
मेहंदीपुर बालाजी पुलिस ने NDPS एक्ट में एक साल से फरार चल रहा अभियुक्त को सिकंदरा से गिरफ़्तार किया। थाना प्रभारी गिरिराज प्रसाद ने बताया कि मुखबिर की सूचना पर टीम गठित कर NDPS एक्ट में वांछित फरार अभियुक्त हेमराज उम्र 26 साल निवासी भैरोजी का बाँस थाना सिकंदरा जिला दौसा को सिकंदरा से दबिश देकर गिरफ़्तार किया है। आरोपी करीब एक साल से फरार चल रहा था। अलग अलग स्थानों पर छिपता रहता था। फ़िलहाल पुलिस आरोपी से पूछताछ कर अन्य वारदातों के बारे में जानकारी जुटा रही है।
देखने में ज़्यादा मज़ा है। वीडियोस देखें ऑन डेली हंट।
ज़िले के जय नारायण व्यास कॉलोनी थाना में करीब तीन महीने पहले गुमशुदगी के एक दर्ज मामले में पुलिस ने शुक्रवार को बड़ा खुलासा किया। 31 मार्च को हुए व्यक्ति के पिता ने रिपोर्ट दी थी कि 11 मार्च के बाद बेटे का अता पता नहीं है, ना ही किसी तरह का कोई संपर्क हो पाया। इस मामले में करीब तीन महीने बाद शुक्रवार को पुलिस ने खुलासा करते हुए गुम हुए व्यक्ति बीरबल नाथ की हत्या होने का पर्दाफाश किया। मृतक की पत्नी और उसके प्रेमी भवन के साथ एक अन्य व्यक्ति को पुलिस ने इस मामले में गिरफ़्तार किया है। दरअसल बीरबल नाथ की पत्नी सोनू के प्रेमी पवन ने अपने दोस्त राकेश के साथ मिलकर बीरबल नाथ की हत्या कर शव को कुएँ में फेंक दिया। सीओ सदर पवन भदौरिया ने बताया कि मृतक बीरबल नाथ दिहाड़ी मजदूरी करता था और करीब एक साल पहले सीकर ज़िले के लक्ष्मणगढ़ के निवासी पवन कुमार जी उसकी जान पहचान हुई थी। वन सीकर से पिकअप में बीकानेर प्याज लेकर आता था और इस दौरान पवन का बीरबल नाथ के घर भी आना जाना शुरू हो गया। इस दौरान बीरबल की पत्नी और पवन के बीच अवैध संबंध बताए जा रहे हैं।
फिलहाल crime 100 में सिर्फ इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए TNI Awaaz, आपकी आवाज के साथ।
खबरें जो आपको जोड़ती हैं सीधे हमसे, जिनका आपकी जिंदगी पर होता है सीधा असर। खबरों की वही तस्वीर, बिना बदले बिना डरे। सच का जज्बा लिए सच दिखाते हैं हम। आपकी आवाज के साथ TNI Awaaz.